हेलो गेश वेल्कम बैक टू चैनल तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे पीछ एक ना बोक्स आ चुग है रेड्मी नोट ने प्रो का तो मेरे पापा ने लिया यह रेड्मी नोट ने प्रो और मैंने सुचा क्यों ना आपके लिए कंपैरिजन लेकर आए जाए पर हाए जोगी काफ़ी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने मला है तो बीडियो को पूरा बहुतकर मत भूलना तो चलिए पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं चाहँ ऐसके जो काफी अची फोर्टो आसकती है। और दोस्ताइक यह एक प्रोसेसिंग करती है जिसे थी एक प्रोसेसिंग तो अगर आपको नहीं समझाए तो पोस्ट प्रोसेसिंग एक ऐसी चीज होती है मतलब जैसे अपने फोटो खीची जो आपका प्रोसेसर है वो पोस्ट प्रोसेसिंग करेगा उसकी शापनेस कितनी होनी चीज है उसका कॉंट्रास्ट उसका मतलब कलर सैचूरेशन कूलर साइड और होटर साइड मतलब ऐसे काफी कुछ करना पड़ता है पोस्ट प्रोसेसिंग उसके बाद आपको फाइनल फोटो देखने जो कि आपको बहुत ज्यादा अच्छी दिखती है तो सबसे वहले हम फोटो देखे तो यह एक नॉर्मल फोटो खीचेप तो नॉर्म थोड़ी सी थोड़ी सी डिटेल से वह थोड़ी सी कम है रैद्ट में आच्छ आए भी टो आपके दिखते हैं वहीं प्लावर के फोटो कितने इच्छी दिटेल साइड को ऑच्छी देखने दोनी देखेंगे मलिए वे तोड़ी एक चीज रहे है बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है थोड़े से पैटल में में थोड़े सा फेट दिख रहे को मिल रहा है इतना कुछ चलता है इतना में इतना कोई घराई से देखता भी नहीं आजकर तो अगली फोटो की बात करें तो आप देख सकते यह अल्टरा वाइट कैमरा से फो छोड़ेशी कूल्रा रहे है और slow upload अपको फोल्च को भषंप बता दूक कि में क्लोश टू नेचरल है और 12reno प्र tãoá total है तो में काफे जाए कि फोटो साँ आप चलते हम पोट्रेट पर मतलब पोट्रेट हमरे निकी से लिखना थे दोनौ की फोटो आप देख सकते हैं तो काफी जादा दिफरेंस पहले नहीं मिलेगा सबसे पहले सैचुरेशिक डिफरेंस जो कि मैंने बता दी सब फोटो में वो साथकी साथ अप डिटेयल्स देखिए नोट 9 Pro में एक दम टॉपनों डिटेयल्स आपको मेरी बहुत अच्छी डिटेयल्स देखिए को मिलेंगी मेरी पोटो में और बट में आप देखें बिल्कुल भी ब्लो नौट फोटो आई है बिल्कुल कोई भी हल्की सी भी मतलब जादा डिटेयल्स नहीं है उसमें बट दो कि यह खराब और ठीक होना है डिटेयल्स का यह नोट 9 प्रो में भी होता रहेगा जब भी कोई अपडेट आता तो कुछ ना कुछ अच्छा हो जाता कुछ ना कुछ बेकर हो जाता तो यह कुछ चलता रहता है इनका सो मतलब मैं आपको दा सकते हूं कि अगले अपडेट मे देखते थे नोट 9 प्रो में जादा अच्छी है आप बोल रोगे कि मतलब दोनों में सेम कामेरा सेट अप है और डिटेयल्स का फरक क्यो आ रहे हैं तो आपको बदा दू कि प्रोसेसर देखे ना सेवन ट्वेटीजी काफी ज्यादा कैपेबल प्रोसेसर है पर 665 थोड़ा आपको बोलुगा कि फोकुसिंग का इस्टा थोड़ा सा थोड़ा सा लेट फोकुस होता है वको दबाद बार बड़ तच करना पड़ेगा बार वार फालतुगा सो थोड़ा सा टाइम लगता है फोकुस होने में बाकी दोनों के कैमरा काफी ज्यादा अच्छी है तो अब कि बात कि जाए तो हमारे जो नोट 9 pro है उसमें 20 मेशील का कैमरा ऐथिंक एन हमारे में 32 मेशील का कैमरा जो की काफी ज़्यादा जबरदस चलता है अलफी कैमरा के मामने बताद हो कि मेशी क्लियर विनर ज्यादा में पिक्सल जादा डिटेल जादा अच्छी क्लियर टी और अब बूके अफेक्ट को यह मैं अछों सब्सक्राइब और अवर फोटो कि आती है तो तो शेल्वी के मामने में मारा मिये जादा अच्छा है नाइट मोड की वात की जाए तो यह काफी की इंटेस्टिंग चीज है नाइट मोड़ आप देख सके ह्या है मारे मैं रिप्य ख आप देखेंगे कि में अगर जूम करके देखते तो आपको काफी शारी चीजे और भी दिखने को मिलती ही नहीं है इसा मुझे अच्छी लगी आपको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको कौन सी जादा अच्छी लगी वीडियोग्राफिक दोनों की काफी जादा अच्छी है इसमें काफी ज्यादे दो एडवांटिज जो की काफी ज्यादा बड़े हैं तो सबसे पहले जाए हमारा 960 fps की वीडियो शूट कर सकते हैं सब्सक्राइब देख सकते हैं कितनी अच्छी वीडियो आती है एकदम ऐसी अच्छी आती है स्मूद है काफी बड़ थोड़ी सी लगते वह नाइन सिक्ष्ट एक सॉफ्ट्यर से करते हैं लोग बड़ आपको बताओ कि जो रियल्मी के फोन से उनसे वे बैटर है वे क्यों सब्सक्राइब के साथ रेट्मी ने प्रो में एक और अद्वाइश्टी जेखने को मिलता है जो कि हमारा वीडियो में प्रो मोड तो काफी ज्यादा काम की चीज़ है तो मैं भी वह प्रोपोड यूज कर रहा हूं अभी मतलब मैं अपनी में में एक नया सॉफ्ट्य डाउ नहीं करना पड़ेगा लग से सब्सक्राइब काफी ज्यादा चीजी लगी और फोर के वीडियो की बात की जाया तो देख सकते हैं तो देख सकते दोनों में मैं दोनों वीडियो में बाग रहा हूं और मतलब स्टेबलेशन काफी अच्छी है पर हमारी 4K में चलती है स्टेबलेशन चल जाती है तो मुझे वीडियो कैमर भी काफी ज्यादा अच्छे लगे दोनों के अवरल केमरा की बात की जाए तो हमारे जो नोट ने प्रो है उसमें काफी ज्यादा अच्छा प्रोसेसर है हमें उसमें ज्यादा अच्छी कैपैलिटीज देखने हूं मिलत सब्सक्राइब काफी ज्यादा अच्छा काफी ज्यादा अच्छा लगा तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन बदा सकते कि आपको नोटन प्रो या फिर में और कोई वीडियो चाहिए कैमरा पे या फिर जी कैम बगारा पे तो मैं वह भी बनाने की बहुत अच्छी से कोशिश करूंगा यह थी आज की वीडियो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगे होगी अगर अच्छी लगी तो प्लीस वीडियो को लाइक कर देना हो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि मैं आसी वीडियो लाता रहता हूं और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स वीडियो में